बारत में इस समय मैक्सिमम लोग किसी ना किसी नसे की लट में पड़े हुए हैं जिन में सबसे ज़्यादा यूद सामिल हैं नसे की लट से बहुत से लोगों का घर, परिवार, नौकरी, बेवसाय और केरियर खत्म हो जाता है और हर साल, हर साल लाखों लोग अपने जिन्दगी से भी हात धो रहे हैं सबसे जरूरी बात ये है कि सब जानते हैं सब जानते हैं कि रफ ड्राइविंग से एक्सिजेंट होता है, फिर भी फुल स्पीड में गाड़ी दोडाएंगे ही सब जानते हैं कि पान वेड़ी गुटका सिगरेट गांजा या सराब जानलेवा है फिर भी खाने से जादा प्यार इस नसे से है भाई मेरे ये तो इतना सर चाड़ कर बोलता है कि जब तलब उड़ जाए तब तो कुछ भी नहीं सूचता है बस वो अपना पसंद का नसा चाहिए तो चाहिए और हर हाल में चाहिए भले ही एक दो टाइम खाना ना दो मगर सिगरेट गांजा सराब या जो भी नसा है उसे बस दे दो और क्या जिंदगी के सारे मज़े उसी में मिल जाते हैं लेकिन हकीकत तो यह है कि कोई भी नसा कोई भी नसा जब सौक से रोज की रूटीन बन जाती है और यह रूटीन जब कुछ महीनों और दिनों में बहुत ही मजबूत लट बन जाती है जिसमें आप बहुत ही बुरी तरह से अपने दिमाग और सरीर दोनों से बिमार हो चुके होते हैं और देखते ही देखते आप उस नसे के घुलाम बन जाते हैं सर जरूरी नहीं है कि एक विसाल बरगत के पेन को भुल्दोजर से गिराय जाए एक दो मिलिमीटर का दिमक भी काफी है उसे खोकला करने के लिए इसलिए जो भी आपका फेवरिट नसा है गुटका गांजा या भांग बिड़ी हो या सिग्रेट या सराव ये सब दिमक ही तो हैं जो आपके सरीर को खोकला कर रहे हैं अपने तैस समय से दस मिनट भी लेट हो जाए तो घबलाहट बेचैनी और चीछिडापन से मिजाज खराब हो जाता है गुस्सा आना मूड अचानक से बदल जाना तनाव और मानसिक ठकावट यदास्त भी कमजोर पढ़ जाना इस दीमक की कुछ शुरुवाती निसानिया है जो आपको धीरे धीरे खोकला कर रही है इसके बाद नसे का असर इतना बढ़ जाता है कि भूख मर जाती है और नीद भी नहीं आती है अब जब ये जान गए हो तो ये भी जान लो कि कोई भी नसा तुम्हारा स्टेटस नहीं बनाता है तो तुम बड़े सौक से दूसरों की देखा देखी खुद भी पान गुटका या सिगरेट या सराब क्यों पीते हो क्या लोगों से छुपके किसी गली के कोने या चाय पान की दुपान के पीछे छुपकर ये नसा करने से स्टेटस बढ़ता है या रुतबा बढ़ता है जी नहीं थोड़ा सा सोचो कोई भी नसा प्री में नहीं होता है रुपए खर्च करने पड़ते हैं अगर रोज का तुम केवल पचास रुपए भी नसे के लिए खर्च करते हो तो महिने के पंदरा सो रुपए और साल के अठारा हज्जार और दस साल में एक लाख असी हजार जिसे से तुम अपना कैरियर बना सकते थे या सांदार गाड़ी खरीच सकते थे या फिर भी अगर बैंक में रखते तो ये दस साल में दो गुना तीन लाख साथ हजार बन सकते थे लेकिन तुमने तो इन सारे रुपएव को चबा कर चबा कर थूख दिया और धूमे में उला दिया ये तो सिर्फ एक छोटा सा गणित है वास्तविक हिसाब वास्तविक हिसाब तो तुम करने के लिए पैसे ही नहीं है यार यह सब सफेद जूट ये हैर तुम बदलना ही चाहते हो अ पूरानी खिशेपिटी आदत को अपनी पुरानी सोच अपनी तीत से बाहर हा नहीं चाहते हो वाफ सरा और नहीं सकता लेकिन हाँ हाँ जो बचा है उसे और भी बहतर बनाऊंगा मैं भी अपना जीवन बदल कर पूरी दुनिया को दिखाऊंगा मा बाप भाई बहन और इस्तेदारों सबके आखों में सबके आखों में आखे डाल के ये बताऊंगा कि मैं भी सफल और काम्याब बन सकता हूं मैं भी अपने घर परिवार और समाज के लिए एक मिसाल बन सकता हूं आने वाला दिन मेरा है और मैं उसका बात्सा हूं नसे की तलब तो जरूर उठेगी जी भी घबराएगा बेचैनी चाएगी और एक बार फिर नसा करने के लिए मन ललचाएगा मगर नहीं नहीं उस समय याद कर अपने सपने को अपने जीवन के मकसद को अपने लक्ष को साथ ही साथ ये भी जान लो जैसी तिरी संगती होगी न वैसी ही वैसी ही तिरी रंगती होगी जैसे एक क्रिकेटर के साथ बढ़ता है एक फुटबॉलर दूसरे फुटबॉलर के साथ पनपता है एक स्ट मुझाल हूने का रिकॉर्ड Northern तोड़ेगा चुवारी दोस्त तुम्हें जुआ ही सिखाएंगा और स्वरावी कभी वी दूद का गिलास नहीं पुक्ड़ाइगा वर्डी बनाना है तुझ जीम वाले से ज़रूरत है तो बस तुम्हारे एक पकте ईरादे की यह जान लो हारा वही है जिसने ठाना नहीं है अगर मान लिया नहीं चूतेगा तब तो हार जाओगे लेकिन अगर ठान लिया तो जीवन में हमेजा ही जीत जाओगे